Hey everybody, welcome to Excel Academy. हम पढ़ रहे थे विज्ञान और गणित की शिक्षण विधियों को एक साथ, और इससे पहले मैंने तीन वीडियो अपलोड कर दिए थे। उसमें मैंने बहुत अच्छे से आपका एक बेस तैयार कर दिया था। इन तीन वीडियोस को देखने के बाद आपको एक अलग कॉन्फिडेंस नजर आएगा, साथ ही आपको एक तो शिक्षण विधियों की अप्रोच समझ आने लगेगी यहाँ तक कि क्या मनोवैज्ञानिक है, अमनोवैज्ञानिक है, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो किस तरह किए जाते हैं, ये अप्रोच यहाँ तक आपकी बन जाएगी। इसके बाद में हम जो कुछ विधियां बची हुई है उनको भी आ, कर लेंगे। आज हम पढ़ेंगे आगमन विधि और निगमन विधि। आगमन और निगमन विधि दोनों को हम एक साथ डिफरेंस करते हुए पढ़ेंगे। इससे क्या होगा, आगमन विधि और निगमन विधि जो है वो एक दूसरे की विपरीत है। आगमन विधि से जस्ट अपोजिट है निगमन विधि। तो क्यों हम इनको अलग-अलग पढ़े, हम इनको एक साथ कंपैरिजन करके पढ़ेंगे जिससे हमारे को ज्यादा याद होगा और जल्दी याद होगा। ठीक है, तो स्टार्ट स्टार्ट करते हैं। टीचर का तरीका होता है कि पहले फॉर्मूला समझा दिया कि ये फॉर्मूला होता है, या कोई नियम समझा दिया, और उस नियम को समझने के बाद हम एग्जाम्पल देते हैं, एग्जाम्पल्स के माध्यम से उस नियम को समझाया जाता है। ये तो है निगमन विधि। और पहले उदाहरण दे दिया और उसके बाद उस उदाहरणों के माध्यम से यदि हम कुछ फॉर्मूला जनरेट कर रहे हैं, फॉर्मूला क्रिएट कर रहे हैं, तो वो हुई आगमन विधि। अब आगमन विधि आगमन विधि चलती है उदाहरण से नियम की ओर। बस ये ये एक चीज इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। तो जो आगमन विधि है ये इंडक्टिव मेथड, निगमन विधि डिडक्टिव मेथड। ओके, कि आगमन विधि यानी आ आ रहा है यानी एग्जाम्पल, उदाहरण पहले आएगा। ठीक है, ये एक चीज इस ये एक माइंड में रखना है, ये एक लाइन माइंड में रखना है, इसके बाद सारी की सारी आगमन और निगमन विधि हमें क्लियर हो जानी है बस। तो याद क्या रखना है, याद केवल ये एक लाइन रखनी है। और इसमें भी क्या होगी, आगमन यानी उदाहरण, ए से ए एग्जाम्पल। ठीक है, आगमन में पहले क्या आएगा, एग्जाम्पल आएगा, ए से ए याद रख लेना है, आगमन उदाहरण, उदाहरण से नियम, निगमन विधि जस्ट इसकी उल्टी है, नियम से उदाहरण। अब ठीक है, ऐसे है उदाहरण से नियम, तो निगमन विधि क्या चलेगी, नियम से उदाहरण, नियम यानी रूल टू एग्जाम्पल, और ये होगा एग्जाम्पल टू रूल। इसके बाद में उदाहरण जो होता है वो ज्ञात, ज्ञात से अज्ञात की ओर, ये चलेगी अज्ञात से ज्ञात की ओर। अभी इसको भी हम समझेंगे। विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती है आगमन विधि, ये चलती है सामान्य से विशिष्ट की ओर। ये प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, ये प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, ये स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ये सूक्ष्म से स्थूल की ओर। ये बताने का मेरा मकसद ये है कि आपको इस आपका माइंड ये सेट कर दूं कि दोनों विधियां एक दूसरे के विपरीत है, यानी हमें इनको अलग-अलग नहीं पढ़ना है, इनको एक साथ पढ़ना है। अब समझेंगे ये क्या-क्या चीजें होती है, लेकिन इतना आई आई थिंक इतना आपके माइंड में सेट हो गया होगा कि ये दोनों विधियां एक दूसरे के विपरीत है, इनको हमें अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। इनको जितना हम कंपैरिजन करके पढ़ेंगे उतना ही ज्यादा हमारे को याद रहने वाला है। ओके, अब देखो ज्ञात से अज्ञात, विशेष से सामान्य, ये सब चीजें क्या है हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि एन प्राकृत संख्याओं का योग हमें ज्ञात करना है कि कितना होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एग्जाम्पल हम चलेंगे कि जब एन इक्वल्स टू वन हो तो प्राकृत संख्याएं one, n equals to two हो, n equals to two, n का मतलब प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर, ठीक है। तो एन इक्वल्स टू टू हो तो दो तक की प्राकृत संख्याओं का योग क्या हो जाएगा, एक प्लस दो यानी कितना हो जाएगा तीन। एन इक्वल्स टू थ्री हो यानी कि एन तक प्राकृत संख्याओं का योग हमें ज्ञात की, पंद्रह तक की प्राकृत संख्याओं का योग, तो एक फॉर्मूला हम लेके आना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे एग्जाम्पल टू रूल, एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से हमें नियम क्रिएट करना है खुद से, पहले से हमें फॉर्मूला नहीं पता है कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। एन इक्वल्स टू थ्री किया तो one plus two plus three यानी कि तीन तक प्राकृत संख्याओं का योग क्या हो जाएगा, तो दो और एक तीन, तीन तीन छह यानी कि छह आ गया। एन इक्वल्स टू फोर रखा तो one plus two plus three plus four equals to कितना आ गया, दो और एक तीन, तीन तीन छह छह चार दस, दस आया। एन इक्वल्स टू फाइव रखो, one plus two plus three plus four plus five यानी कि दस तो था, ये पांच पंद्रह आ गया। ऐसे हम करते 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 दिमाग में एक सेट सेटिंग बैठेगी कि n into n plus one करे बाई टू करे या इस टाइप से, है ना, अलग अलग हम ट्राई करेंगे कि क्या होता है इसका। तो लास्ट में हमें पता चलेगा कि इसका जो फॉर्मूला है वो होता है n into n plus one by two. हम यहाँ ये करते करते हमें एक जनरलाइजेशन, एक माइंड में आइडिया हो आएगा कि इसका फॉर्मूला क्या हो सकता है। तो हम ये फॉर्मूला जनरेट करेंगे कि n into n plus one by two. अब देखो जैसे एन पांच रखा, पांच इंटू एन प्लस वन छह, यानी कि पांच इंटू छह बटा दो, तो छह से पांच छह तीस बाई टू यानी कि पंद्रह आ गया, तो हमारा पंद्रह ही आ रहा है ये फॉर्मूला। तो यहाँ हमने क्या किया, ये करते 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 हमने एक फॉर्मूला ये है जो खुद से जनरेट किया। हमें एग्जाम्पल सिखाए जा रहे हैं, उसके बाद हमें सिखाई जा रही है कि ये फॉर्मूला क्या बन रहा है, n into n plus one by two बन रहा है, ठीक है। इसमें क्या होगा, निगमन विधि में क्या होगा, पहले नियम बता दिया जाएगा कि एन प्राकृत संख्याओं का जो योग है, एन प्राकृत संख्याओं का योग है वो क्या होता है, n into n plus one by two, ये होगा। तो ये पहले हमें फॉर्मूले के रूप में बता दिया जाता है कि एन प्राकृत संख्याओं का योग है वो n into n plus one by two होगा। अब हमें एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हम खुद की एन इक्वल्स टू फाइव के लिए देखो तो हम देखेंगे कि five into five plus one by two यानी कि five multiply by six by two यानी कि फिफ्टीन आ जाएगा। फिर हम इधर देख लेंगे one plus two plus three plus four plus five, ये भी फिफ्टीन बन रहा है। यानी कि हमें पहले फॉर्मूला पता हो, उसके बाद हम ये ऐसे example n equal to five, n equal to six, n equal to seven, पहले फॉर्मूला फिर एग्जाम्पल। तो ये विधि तो होती है निगमन विधि। और इस विधि में इस विधि में क्या कर रहे हैं? इस विधि में फॉर्मूला हमें पता ही नहीं है, हम तो कोशिश कर रहे हैं उस फॉर्मूले को बनाने की, और बनाने की कर रहे हैं कोशिश, यानी कि कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं। मीन्स क्रिएटिविटी बेस्ड है, मीन्स सृजनात्मक बेस्ड है, मीन्स ये विधि क्या है? मनोवैज्ञानिक विधि है। लेकिन इसमें तो हम कोई सर्जन कर ही नहीं रहे, हमें फॉर्मूला पता है, बस एक बेसिक अप्रोच जो मैथ्स की होती है, फॉर्मूले में वैल्यू रख रहे हैं और हम एग्जाम उत्तर आ रहे हैं। इसका मतलब क्या है? यहाँ हम कुछ नया कर रहे हैं क्या? यहाँ कुछ नया नहीं कर रहे हैं, यहाँ तो फॉर्मूला पता है, यहाँ हमने फॉर्मूले को क्रिएट किया, फॉर्मूले को जनरेट किया, जबकि यहाँ तो हमें पता है। इसका मतलब क्या है? ये विधि तो क्या है? मनोवैज्ञानिक है, लेकिन ये वाली विधि क्या है? अमनोवैज्ञानिक है। ये छात्रों में, छात्रों की वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास नहीं कर रही है। ये तो जैसे आर्ट्स में मिलता है सब कुछ, उसको याद करना होता है, उसी टाइप का हो गया कि फॉर्मूला मिला, इसको याद करना हो गया। ये नहीं कि ये किस पे जोर दे रही है, रटने पे जोर दे रही है, लेकिन ये वाली विधि रटने पे जोर नहीं दे रही है। हमने इसको समझा कि कैसे फॉर्मूला निकलेगा, ये माइंड में हमें खुद से सोचना है। यानी कि ये किस दृष्टिकोण को बढ़ावा दे रही है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा दे रही है, जबकि ये ये वाली विधि वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा नहीं दे रही है। अब आप कहोगे कि साइंस और मैथ के लिए कौन सी विधि अच्छी होनी चाहिए? क्या आगमन विधि ज्यादा बेस्ट है या निगमन विधि ज्यादा बेस्ट है? विधियां दोनों ही अच्छी है। जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया कि व्याख्यान विधि जो कि अमनोवैज्ञानिक है, जो कि अध्यापक केंद्रित है, शिक्षक केंद्रित है, लेकिन कई प्रकरणों में कहीं ऐसे टॉपिक्स है, कहीं जगह वो व्याख्यान विधि है वो ज्यादा सटीक बैठती है। यदि आपको बहुत कम समय में बहुत ज्यादा विद्यार्थियों तक कोई बात पहुंचानी है तो उसके लिए व्याख्यान विधि सबसे ज्यादा उपयुक्त होगी। वैसे ही आगमन और निगमन विधि निर्भर करती है कि आपका कौन सा टॉपिक पढ़ा रहे हो, उस टॉपिक यानी कि शिक्षण बिंदु क्या है, वो शिक्षण बिंदु पर निर्भर करेगी कि कौन सी विधि यहाँ उपयुक्त है। जहां आगमन विधि सटीक बैठती है तो वहां ये डिपेंड किस पे करता है, शिक्षण बिंदु पर, टीचिंग पॉइंट्स पे, यानी कि टीचिंग पॉइंट्स जो है वो इसका सेंटर पॉइंट है कि शिक्षण बिंदु, कौन से शिक्षण बिंदु को आपको पढ़ाना है, तो उसी से हमें आइडिया लगेगा कि आगमन विधि ज्यादा अच्छी है इस शिक्षण बिंदु के लिए या निगमन विधि अच्छी है। अब आपको ये समझ आ गया कि ये विधि ज्ञात से अज्ञात की ओर, अज्ञात फॉर्मूला हमें पता था क्या, ये चीज हमारे लिए नहीं थी, लेकिन ये जोड़ कर रहे थे एक प्लस दो, ये जोड़ जो कर रहे थे ये तो हमें ज्ञात है, क्योंकि एन प्राकृत संख्याओं की पांच तक की प्राकृत संख्याओं को जोड़ो तो हमें पता है one plus two plus three plus four plus five, तो हम कह रहे थे पंद्रह, लेकिन हमें फॉर्मूला पता ही नहीं था, यानी कि ये विधि किस ओर चलती है, ज्ञात से अज्ञात की ओर चलती है, या हमने एक अज्ञात चीज को जनरेट कर लिया ज्ञात से अज्ञात की ओर। ये विधि किधर चलती है, पहले ही फॉर्मूला बता दिया, यानी कि जो अज्ञात चीज थी वो पहले हमारे सामने आ गई और उसके बाद ये ज्ञात चीजें निकाली, पंद्रह निकाला, तो हम इस फॉर्मूले में रख के ये पंद्रह तो हम ऐसे ही निकाल लेते। कहने का मतलब क्या है, पहले अज्ञात से ज्ञात की ओर चल रही है। ओके, अब इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है, ये थोड़ा समझ नहीं आता है। विशिष्ट से सामान्य की ओर, तो आपको माइंड में सेट ये कर लेना है कि एग्जाम्पल विशिष्ट है, ठीक है। सामान्य, सामान्य वैसे तो देखो जनरलाइजेशन बोलते हैं कि इसका सामान्यीकरण कर लिया, यानी कि उस फॉर्मूले तक हम पहुंच गए, तो ये है विशिष्ट से सामान्य की ओर। फिर भी कई बार एग्जाम के टाइम में इसमें कंफ्यूजन होता है, तो आपको दिमाग में एक सेटिंग बैठा लेनी है कि विशिष्ट मतलब एग्जाम्पल, विशिष्ट मतलब क्या, एग्जाम्पल, और सामान्य मतलब इसका जनरलाइजेशन कर लिया, यानी फॉर्मूले तक पहुंच गया। तो हम इसमें फॉर्मूले में बाद में पहुंचते हैं, फॉर्मूला तो लास्ट में आता है, पहले क्या करते हैं एग्जाम्पल। इस ये एक लाइन आपको याद रख लोगे ना तो इससे ये सारी चीजें तो याद रह ही जानी है, लेकिन एग्जाम में ये सिंपल वाली लाइन नहीं आएगी, उदाहरण से नियम या नियम से उदाहरण, इनमें से कोई पूछेगा तो इनको भी हमें अच्छे से समझना है कि क्यों ऐसा है, ठीक है। जैसे स्थूल क्या है, सूक्ष्म क्या है, तो वहां पे आइडिया नहीं होता कि स्थूल किसको बोलेंगे, सूक्ष्म किसको बोलेंगे, तो वहां जाके गलत कर देते और इसमें से क्वेश्चन बनने के चांसेस रहते हैं। ओके, तो विशिष्ट से सामान्य, सामान्य क्या जनरलाइजेशन कर लिया, इन फॉर्मूले तक पहुंच गए। आपको दिमाग में अप्रोच ये बैठा लेनी है कि विशिष्ट उदाहरण, विशिष्ट मतलब उदाहरण, ठीक है, विशिष्ट से सामान्य, ये तो पहले ही जनरलाइजेशन हुआ पड़ा है, यानी कि सामान्य से हम किधर चले, विशिष्ट की ओर, एग्जाम्पल्स की ओर। समझ आ गया? बिल्कुल विपरीत विधियां हैं दोनों। ये प्रत्यक्ष प्रमाण की ओर, प्रत्यक्ष ने जिस चीज का हमें ध्यान हो, और प्रमाण यानी कि वो सबूत, तो प्रत्यक्ष क्या है, ये चीजें तो हमें पता है कि दो तक पराकर संख्याओं को जोड़ो तो एक प्लस दो तीन आती है, तीन तक जोड़ो तो छह आती है, चार तक जोड़ो तो दस आती है, यानी कि ये तो प्रत्यक्ष हो रखा है, लेकिन प्रमाण क्या है इसका, ये आया, यानी निष्कर्ष क्या नहीं आया, ये आया कि यदि एक फॉर्मूले के रूप में हम इसको बोले n into n plus one by two, लेकिन यहाँ पे क्या है, पहले ही प्रमाण, पहले ही सबूत मिल रहा है कि ऐसा होता है, फिर हम प्रत्यक्षीकरण करते हैं कि ये फॉर्मूला बता दिया, फिर हम n, n equals to five रख के देखे पंद्रह आया, ऐसे हमने जोड़ा तो भी पंद्रह आया, मतलब अब हमें क्या मिला है इसका, अब हम इससे क्या हुए हैं, प्रत्यक्ष रूप में इसको समझे हैं। तो प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, इनमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। स्थूल से सूक्ष्म की ओर, सूक्ष्म क्या है, सूक्ष्म चीजें, यानी कि सूक्ष्म आपको स्थूल, स्थूल यानी बड़ा और सूक्ष्म यानी छोटा, ठीक है। तो स्थूल बड़ा एग्जाम्पल तो कितने ही सारे हो सकते हैं। अभी इस विधि में कितना टाइम लगता है, अभी यहाँ, यहाँ हमारा दिमाग थोड़ी नहीं लगेगा ये है, अब हम और एग्जाम्पल्स लेंगे और एग्जाम्पल्स लेंगे, देन हमें आइडिया लगेगा कि इसका ये फॉर्मूला, तो ये तो चीज, ये तो सूक्ष्म सी निकली ये, और इतना स्थूल, ये समझाने के तरीके से बता रही हूँ कैसे याद रखना है एग्जाम में, ठीक है, इसलिए मैं इस, इस टाइप से बता रही हूँ आपको। तो ये क्या चल रहा है, स्थूल से सूक्ष्म, लेकिन ये तो सूक्ष्म से स्थूल, यानी कि ये फॉर्मूला हमें यहाँ पता है और फिर हम एग्जाम्पल्स पे जा रहे हैं, तो सूक्ष्म से स्थूल। आई होप ये जो डिफरेंस है ना, ये आपको समझ आ गया होगा। अब किसमें तो आगमन विधि ज्यादा अच्छी बैठेगी, किसमें, जैसे त्रिकोणमिति है, त्रिकोणमिति में आप फॉर्मूले अब इतना निकाल नहीं सकते हो, फॉर्मूले खुद से क्रिएट जनरेट नहीं कर सकते हो। तो ऐसी जगह क्या है, आप पहले निगमन विधि का उपयोग, पहले आप फॉर्मूला बता दोगे कि साइन थीटा ये, कोस थीटा ये, इनके ये फॉर्मूले हैं, तो वो रेखा गणित या बीज गणित, तो उनमें क्या है, निगमन विधि ज्यादा बेटर रहेगी कि x square x plus y का होल स्क्वायर क्या है, x square plus y square plus two x y, तो ये क्या है, निगमन विधि ज्यादा सटीक बैठेगी। इस टाइप के कुछ फॉर्मूले के में क्या होगी, आगमन विधि ज्यादा अच्छी रहेगी। अब देखो, अब ये चीजें जैसे मैंने और लिखा है कि सूत्र की यहाँ पे खोज, जो हमने देखा कि यहाँ हम क्या कर रहे हैं, सूत्र की खोज कर रहे हैं, यानी कि ये किस पे बेस्ट है, क्रिएटिविटी, सृजनात्मकता पर बेस्ट है, और सृजनात्मकता बेस्ट है, कुछ छात्र है खुद करके सीखेंगे तो उससे क्या होगा, ये विधि कैसी रहेगी, मनोवैज्ञानिक विधि है, और इससे क्या होगा, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होगा, इससे क्या होगा, इससे उनको एक रुचि जागृत होगी और तार्किक ढंग से सोचेंगे तो वो सारी चीजें इसमें आ आ जाएगी। लेकिन इसमें तो हमें फॉर्मूला पता है, कुछ नया कर ही नहीं रहे, उस फॉर्मूले में केवल वैल्यू रखे जा रहे हैं, मतलब ये कैसी है, इसमें केवल सूत्र की पुष्टि करते हैं, ध्यान रखना, यहाँ पे सूत्र की खोज कर रहे हैं लेकिन यहाँ सूत्र की पुष्टि कर रहे हैं कि सूत्र सही है क्या, n into n plus one by two प्राकृत संख्याओं का योग, तो हम एग्जाम्पल के माध्यम से ये सही आ रहा है, ऐसे जोड़ा तो भी सही आ रहा है, यानी कि हम सूत्र की क्या कर रहे हैं, पुष्टि कर रहे हैं केवल। ये कैसी विधि है, अमनोवैज्ञानिक विधि है। यहाँ पे समय अधिक लगेगा, आप तुरंत माइंड, इतना माइंड तुरंत काम नहीं करेगा, n into n plus one by two, बहुत सारे एग्जाम्पल देखोगे, मैंने ये जल्दी बता दिया आपको क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल के बाद में आपको समझ आएगा कि ये फॉर्मूला इसका बन सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा, समय अधिक लगेगा, यहाँ तो हमें फॉर्मूला पता ही है, तो समय क्या होगा, यहाँ पे समय का सदुपयोग होगा। देखो जहां कम टाइम है, हमें जल्दी कोर्स करवाना है, तो ये विधि ज्यादा सटीक बैठेगी। छोटी कक्षाओं के बच्चे हैं, एक कुछ पॉइंट्स है, कुछ उनमें है कि हाँ वैज्ञानिक दृष्टिकोण का यदि आपको विकास करना है तो कुछ पॉइंट्स आप उनको, छोटे क्लासेस के बच्चों को कुछ पॉइंट्स आपको इस विधि से सिखाओ, ताकि उन्हें खुद से ये एक ये जो सोच डेवलप होना कि हम खुद से कुछ करते हैं, यानी कि आत्मनिर्भरता, सेल्फ कॉन्फिडेंस की भावना का विकास होगा। लेकिन जहां बहुत सारा सिलेबस आपको करवाना है, आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आप इसमें टाइम वेस्ट नहीं करोगे। उस टाइम क्या करोगे, आप निगमन विधि की अप्रोच आप फॉलो करोगे और रूल टू एग्जाम्पल आप चलोगे। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे समय का सदुपयोग होता है। ये जो विधि है अध्यापन की श्रेष्ठ विधि है। अध्यापन की श्रेष्ठ विधि क्या है? अध्यापन यानी टीचिंग की श्रेष्ठ विधि है। यानी आप इस टाइप से बच्चे को पढ़ा रहे हो कि उसका खुद का माइंड क्रिएटिविटी, माइंड क्रिएटिव हो रहा है, उसका खुद का माइंड यूज में ले रहा है बच्चा, इस टाइप से बच्चे को आप पढ़ा रहे हो, उसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास कर रहे हो, तो अध्यापन की श्रेष्ठ विधि है, लेकिन ये अध्ययन की श्रेष्ठ विधि है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अध्यापन की श्रेष्ठ विधि, ये अध्ययन की श्रेष्ठ विधि। इसमें क्या होता है, अपने प्रयत्न से नवीन ज्ञान का सृजन करता है, कुछ नया क्या फॉर्मूला खुद से बनाया, तो नवीन ज्ञान का खुद से सृजन कर रहा है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या मानते हैं, एक चीज ये डिफरेंस ध्यान रखो, इसमें पहले से ही फॉर्मूला बता देते हैं, यानी कि जो ज्ञान है वो सत्य है। ये विधि क्या मानती है? तो जो ज्ञान है वो तो सत्य है, परिवर्तनशील है, जो फॉर्मूला है वो चेंज नहीं होता है। लेकिन ये विधि क्या मानती है कि ज्ञान सत्य, ये खुद उस फॉर्मूले को क्रिएट करती है, यानी कि ये खुद से ज्ञान को सृजन करती है। इसका आधार क्या है निगमन विधि का? यानी कि इसमें ज्ञान को ज्ञान से अर्जित करते हैं। ज्ञान को हमें और ज्ञान लेना है, उसको कैसे? पहले से ही जो ज्ञान है उसको ज्ञान को ज्ञान से, ये इसका आधार है। लेकिन इसका आधार क्या है? इसमें पूर्व ज्ञान इसका आधार है। अब आगमन विधि में ऐसा तो नहीं है कि कोई भी, कोई सा भी फॉर्मूला हम क्रिएट कर सकते हैं, हमें उससे रिलेटेड कुछ पूर्व ज्ञान होगा। जैसे हमें प्राकृत संख्याओं की ये इस टाइप से ये नहीं पता होता कि एन क्या है, इस टाइप से ऐड करो तो क्या हम फॉर्मूला जनरेट कर सकते ही थे क्या? बिल्कुल नहीं कर सकते थे। यानी कि हमें थोड़ा बहुत पूर्व ज्ञान होना चाहिए। तो आई होप इतना आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम थोड़ा बहुत और कुछ डिफरेंस है वो देखते हैं। अब देखिए इन विधियों की और क्या खासियत होती है। देखो ये आपको समझ याद रखना है, आगमन उदाहरण से नियम, नियम से उदाहरण, क्योंकि इस एक लाइन के माध्यम से हम आगमन और निगमन पूरे अपने माइंड में सेट करना है। लेकिन इस एक लाइन के पीछे इतने कवर बना लेना है कि सारी आगमन और निगमन विधि इस एक लाइन के अंदर समाहित हो जानी चाहिए। ओके, तो और क्या इसके स्टेप्स क्या है, किस स्टेप्स के माध्यम से ये कंप्लीट करी जाती है? तो हमने देखा आगमन विधि में सबसे पहले हम क्या है, किसी और चलते हैं, उदाहरण से नियम, यानी कि विशिष्ट उदाहरणों का प्रस्तुतिकरण। सबसे पहले उदाहरण देते चलेंगे, उदाहरण देते, जैसे हमने देखा n equals to one, n equals to n equals three, ठीक है। विशिष्ट उदाहरणों का प्रस्तुतिकरण, उदाहरण दिए, उसके बाद उन उदाहरणों का निरीक्षण करेंगे कि ये ये आ रहा है, मतलब इतना कम करो इतना ज्यादा करो, मतलब माइंड में एक सेटिंग, जैसे एन प्राकृत संख्याओं का योग, अब मैं बोलूं एन सम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होता है, एन विषम प्राकृत संख्याओं का, तो आपने एक अप्रोच समझ ली कि इस टाइप से निकाला जा सकता है। उसके बाद अपना माइंड का, काम करने लग जाएगा। तो इसमें क्या होगा, विशिष्ट उदाहरणों का प्रस्तुतिकरण सबसे पहले होता है। उसके बाद हम क्या करते हैं, उन, उन जो आए उदाहरण दिए उनका निरीक्षण करते हैं। निरीक्षण करने के बाद हम सोचते हैं कि हो सकता है ऐसा ऐसा हो सकता है, अभी कंफर्म थोड़ी ना है, तो हम एक नियम में उसको बांधने की कोशिश करते हैं, जैसे एक फॉर्मूला बनाते हैं और उसको नियम का सामान्यीकरण, यानी फॉर्मूला बन गया, सामान्यीकरण कर दिया। लेकिन अभी हो सकता है अपना नियम गलत हो तो वापस हम उसमें रख के देखेंगे एन इक्वल्स टू फाइव रखा बराबर आ रहा है क्या, एन इक्वल एक के लिए बराबर हो सकता है, कई बार एक के लिए बराबर, दो चार का ऐसे परीक्षण करेंगे, यानी हम उसको परीक्षण करेंगे। यदि सबके लिए आ रहा है इसका मतलब हम उसका क्या कर दिए, सत्यापन कर दिए। तो हम यहाँ किस कहाँ रूल एग्जाम्पल से हम कहाँ तक पहुंचे, रूल तक पहुंचे, यानी फॉर्मूला तक पहुंच गए। इस विधि में क्या है, जैसे हम मैथ्स में फॉर्मूला विज्ञान पढ़ोगे तो नियम कोई कॉन्सेप्ट वो हो जाएगा। अब इसमें तो पहले ही कोई नियम तथ्य होगा वो पहले ही बता दिया जाएगा, रूल कॉन्सेप्ट सूत्र परिभाषा जो भी है वो पहले ही बता दिया जाएगा। वो बताने के बाद जैसे मैथ्स होगी तो उदाहरण देंगे, विज्ञान होगी तो प्रयोग करेंगे, ठीक है। उसके बाद उन प्रयोग या उदाहरण के माध्यम से हम निष्कर्ष पर आएंगे कि अच्छा ये सूत्र ठीक है, और उसके बाद हम उसका क्या कर देंगे, सत्यापन कर देंगे।
तो निगमन विधि, अब है, आगमन विधि से कहने का मतलब है आगमन विधि के बाद निगमन विधि अलग अलग है वैसे, लेकिन जैसे आगमन विधि से हम क्या करें, फॉर्मूला, और फॉर्मूले को यहाँ एग्जाम्पल के माध्यम से हम क्या कर दिए, सत्यापन। यानी आगमन विधि की जांच कौन करती है, निगमन विधि। समझ आ, वैसे अलग अलग है, लेकिन हम आगमन विधि से हमने फॉर्मूला क्रिएट करा और फॉर्मूले से हम उदाहरण तक चले, यानी कि आगमन विधि की जांच कौन करती है, निगमन विधि। अब देखो इनकी क्या कमियां हैं, क्या खासियत है, वो आप तीन वीडियो में मैंने बेसिक आपका बनाया था, वो आप उससे कर लोगे कि ये जो विधि है ये करके सीखने पे बेस्ट है, तो ये मनोवैज्ञानिक है, ये अमनोवैज्ञानिक है। और अमनोवैज्ञानिक जो विधियां होती है छोटी कक्षाओं के बच्चों जिनमें इतना दिमाग नहीं होता कि खुद से फॉर्मूला बनाए, या मंद बुद्धि के जो छात्र है उनके लिए आगमन विधि बेस्ट रहेगी या निगमन विधि? निगमन विधि रहेगी, क्योंकि छोटी कक्षाओं के बच्चों में इतना दिमाग नहीं होता है, मंद बुद्धि जो छात्र है उनमें इतना दिमाग नहीं होता है, तो उनको पहले फॉर्मूला बताओ फिर एग्जाम्पल तक चलो, ठीक है। तो ये विधि, अब इस विधि का यही इस विधि का जो इस विधि की खासियत है वो इस विधि का दोष हो जाएगा, यानी इस विधि की कमी हो जाएगी। इस विधि की खासियत क्या है, छोटे कक्षाओं के बच्चों और मंद बुद्धि के लिए उपयोगी है। इसकी ये कमी क्या हो जाएगी कि छोटे कक्षाओं और मंद बुद्धि के छात्रों में इतना दिमाग नहीं होता है कि खुद से फॉर्मूला क्रिएट करे, इसका मतलब ये विधि उनके लिए उपयोगी नहीं है, जबकि ये विधि इनके लिए उपयोगी है, ठीक है। अब प्रत्येक छात्र में आंकड़ों का नियमीकरण नहीं कर सकता कि उसका एग्जाम्पल, संश्लेषण, विश्लेषण नहीं कर सकता, लेकिन इस विधि के माध्यम से हाँ उसको यदि रूल बता दिया कि ऐसे ऐसे करो तो स्टेप वाइज स्टेप, यानी कि ये विधि तो रटने पे जोर दे रही है, फॉर्मूले को याद करो, ये खुद से क्रिएट कर रहा है, नहीं रटने पे जोर नहीं दे रही। जो इसकी कमी होगी वो इसके, इसकी फायदा होगा, इसकी खासियत रहेगी, इसकी जो खासियत रहेगी वो इसकी कमी रहेगी, दोनों बिल्कुल विपरीत चलेगी, ठीक है। अब ये जो है ये शिक्षण के लिए सुगम है, शिक्षण अध्यापक को, गुरुजी को कुछ करना ही नहीं है मेहनत, पहले ही फॉर्मूला बताया, बस एग्जाम्पल बच्चे करते रहेंगे। लेकिन ये विधि ये शिक्षण के लिए सुगम है, ये सुगम नहीं है, लेकिन ये किसको बढ़ावा दे रही है, ये क्रिएटिविटी को बढ़ावा दे रही है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा दे रही है। जबकि ये किस पे जोर दे रही है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण बढ़ावा नहीं दे रही है, ये रटने पे जोर दे रही है, ये रटने पे जोर नहीं दे रही है। तो बिल्कुल डिफरेंट है दोनों चीजें। अब इसमें क्या होता है, इसमें छात्र सक्रिय होता है क्योंकि उसको खुद से क्रिएट करना है, फॉर्मूले को खुद से जनरेट करना है, लेकिन इसमें शिक्षक ज्यादा सक्रिय होता है, फॉर्मूला बताया ये करा, तो समझ आ गया मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक। ये है, ये खुद से फॉर्मूले को खोजा, यानी कि ये अनुसंधान का मार्ग बताती है ये विधि। लेकिन ये इस विधि में कोई जिज्ञासा नहीं, कोई रचनात्मक प्रवृत्ति का विकास नहीं हो रहा है। इसमें बताने का मतलब क्या है कि ज्ञान सत्य है, बच्चे को लगता है ये सब चीजें पहले से ही हो रखी है, बस हमें याद ही करना है, तो उसको कभी माइंड मीनिंग वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास नहीं होता है, बस वो पहले से जो है उसको परोसा जाता है, वो जो चीजें वो माइंड में सेट करके बैठा होता है कि सब कुछ चीजें हैं, कुछ नया नहीं खोज सकते। तो ये विधि क्या है, अनुसंधान को बढ़ावा नहीं देती है, ये डिफरेंस है। इसमें जो ज्ञान है वो क्या है, हमने रट के सीखा, रट के सीखा तो वो ज्ञान ज़्यादा स्थायी नहीं रहेगा, यानी कि अस्थायी रहेगा, स्पष्ट भी नहीं होगा, यानी अस्पष्ट रहेगा। हम खुद के करके सीखते हैं वो ज्ञान ज़्यादा स्थायी होता है, ज़्यादा स्पष्ट होता है। तो I hope ये जो डिफरेंस है वो आपको समझ आ गया होगा।
आगमन, ये थी आगमन विधि, ये है निगमन विधि। अब हम देखेंगे समस्या समाधान विधि। इसके बाद हम जो संश्लेषण विश्लेषण, वो भी दोनों एक दूसरे की विपरीत विधि है, तो उन संश्लेषण विधि और विश्लेषण विधि उनको भी हम एक साथ कर लेंगे, वही कंपैरिजन करके हम करेंगे। जो हम पढ़ते हैं वो भी कंपैरिजन पढ़ते हैं, क्योंकि हम तो विज्ञान और गणित की शिक्षण विधियों को ही साथ कर रहे हैं, तो ये विधियां तो हमारे लिए है ही क्या। तो हम सारी विधियों को करेंगे इसी क्रम में। एक मैं नोट्स के लिए बोल रही थी, लेकिन मैं बीमार हो गई थी तो मुझे थोड़ा बुरा भी लगा कि मैंने बोला आज तक मैं आपको अवेलेबल करा दूंगी और अभी तक मैंने नहीं कराया नोट्स अवेलेबल, तो बहुत जल्द मैं करा दूंगी। और बहुत लोगों ने हर्बर्ट स्पेंसर सही आंसर दिया और आप बहुत अच्छे से वीडियोस, दिल से वीडियोस देखते हो, ये आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा और अच्छा लगा मुझे कि आपका आंसर राइट था, हर्बर्ट स्पेंसर। समस्या समाधान विधि। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि समस्या ही क्या होती है। समस्या कोई भी कठिनाई, कोई भी रुकावट, कोई भी बाधा, कोई भी आ, कोई भी प्रॉब्लम। गणित और विज्ञान आप पढ़ते हो तो गणित में हर एक क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन क्या है, प्रॉब्लम है, एक समस्या है। विज्ञान पढ़ते हो, हर एक कॉन्सेप्ट को समझना वो भी आपके लिए क्या है, समस्या है। तो गणित और विज्ञान का तो पढ़ना ही क्या है, समस्या है। तो समस्या समाधान विधि, समस्या समाधान विधि, कोई भी प्रॉब्लम वो एक समस्या हो गई। अब समस्या समाधान कैसे करेंगे? प्रॉब्लम चिंतन करके, तर्क द्वारा, यानी कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी क्वेश्चन जैसे टीचर उसको देते हैं या कोई भी समस्या पढ़ते पढ़ते टाइम जो चीज समझ नहीं आ रही है वही समस्या है, तो उस समस्या को सॉल्व करते टाइम कैसे करेगा वो वो चिंतन द्वारा करेगा। कौन से कॉन्सेप्ट लग रहे हैं, फला फला ऐसे दिमाग में सोच के तर्क द्वारा, चिंतन द्वारा उसका सॉल्व करने की कोशिश करेगा। तो ये क्या है, क्रिया द्वारा सीखना है। ये विधि कैसी हुई, इसमें विद्यार्थी चिंतन के माध्यम से सीखेगा, मतलब विद्यार्थी क्या है, सक्रिय, और विद्यार्थी सक्रिय है, विद्यार्थी रुचि होगी तो ही प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करेगा। यानी कि ये विद्या, ये विधि कैसी है, ये विधि मनोवैज्ञानिक है। इसमें क्या होता है, क्रिया द्वारा सीखा जाता है। विज्ञान और गणित का तो अध्ययन ही टोटल क्या है, समस्या समाधान विधि पे बेस्ड है। सारे के सारे क्या है, समस्या ही है। जब क्वेश्चन सोल्व करते हैं और हमें उसका आंसर मिल जाता है तो उसके बाद एक अलग कॉन्फिडेंस नजर आता है। तो ये विधि जो है वो बालक के आत्मविश्वास को बढ़ाती है, साथ ही खुद से यदि वो समस्या समाधान कर लेता है तो एक आत्मनिर्भर की भावना भी जागृत होती है। अब समस्या कैसी होनी चाहिए? समस्या विद्यार्थी के अधिगम स्तर के अनुसार होनी चाहिए, यानी उसका जो लर्निंग लेवल है उसके अकॉर्डिंग। ऐसे नहीं कि दूसरी दूसरी क्लास का बच्चा है और टेंथ क्लास का उसको क्वेश्चन दे दिया, ऐसे उसको उसका अधिगम स्तर क्या है उस स्तर के अकॉर्डिंग, जैसे बुक्स भी किसके अकॉर्डिंग बनाई जाती है, विद्यार्थी के अधिगम स्तर के अकॉर्डिंग बुक बनाई जाती है, तो उसी के अनुसार हम ये जो प्रॉब्लम होनी चाहिए वो होनी चाहिए विद्यार्थी के अधिगम स्तर के। अब प्रॉब्लम तो कुछ है ही नहीं, प्रॉब्लम का मीनिंग क्या है, कोई भी प्रश्न, कोई भी कॉन्सेप्ट जो आपको समझ नहीं आ रहा है, जिसको पढ़ने में कठिनाई आ रही है, पढ़ने में बाधा आ रही है, वही क्या है, समस्या है।
तो ये समस्या कैसी होनी चाहिए? विद्यार्थी के अधिगम स्तर के अनुसार होनी चाहिए, चुनौतीपूर्ण होना चाहिए, थोड़ा इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, पूर्व ज्ञान पर आधारित होना चाहिए। कि थोड़ा बेसिक नॉलेज उसको पता है, उस पर बेस्ड होना चाहिए। जैसे क्वेश्चंस देते हैं, कोई चैप्टर स्टार्ट किया तो सबसे पहले गुरुजी उसको समझाएँगे, वो समझाएँगे उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो बाद में जब क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे तो इससे पहले ज्ञान उन्होंने दे रखा है, तो वो जो समस्या है वो पूर्व ज्ञान पर होनी, आधारित होनी चाहिए। विद्यार्थी के अनुभव पर आधारित ये सब चीजें एक ही है। यदि विद्यार्थी के अनुभव, पूर्व ज्ञान, विद्यार्थी को बिल्कुल उस चीज के बारे में नॉलेज ही नहीं है तो वो आगे बढ़ ही नहीं पाएगा। आज रिसर्च जो हो रही है तो डायरेक्ट वो रिसर्च नहीं कर देते, उससे पहले उसका इतिहास पढ़ते हैं, क्या क्या चीजें हो रखी है वो सब पढ़ते हैं, उसके बाद बाद में थोड़ा थोड़ा स्टेप आगे बढ़ते हैं और एक नए जो आविष्कार कर देते हैं। अध्यापक संश्लेषण एवं विश्लेषण के द्वारा, पहले अध्यापक जैसे मैंने कहा कि चैप्टर पढ़ाया तो पहले संश्लेषण उसका विश्लेषण करके पूरा समझाते हैं बच्चों को, उसके बाद कोई क्वेश्चन दिया जाता है, बाद कोई प्रॉब्लम दी जाती है। तो समस्या समाधान विधि साइंस मैथ वाले स्टूडेंट के लिए तो बहुत मतलब कठिन नहीं है, क्योंकि पढ़ते टाइम हर जगह समस्या का सामना करते हैं। तो समस्या समाधान विधि आप समझते हो, स्टेप्स क्या होना चाहिए, स्टेप्स के अब हम जिस तरीके से समस्या का समाधान करते हैं वही इसके स्टेप्स हो जाएँगे, यानी कि इसके स्टेप्स कुछ मतलब अलग नहीं है, इनको रटना नहीं है। जो हम पढ़ते हैं जिस विधि से, जिस जिन स्टेप को हम फॉलो करते हैं वो इसके स्टेप हो जाएँगे। तो देखो समस्या निर्माण एवं चुनाव, सबसे पहले समस्या सामने आई तो समस्या का निर्माण यानी बनी समस्या, उसका चुनाव किया, अच्छा ठीक है ये क्वेश्चन हमें सोल्व करना है। उसके बाद समस्या का प्रस्तुतिकरण और उपकल्पनाओं का निर्माण की ये कॉन्सेप्ट लग सकता है, ये कॉन्सेप्ट लग सकता है, उसका विश्लेषण करेंगे, संश्लेषण करेंगे, इसको ऐसे लिख दिया, कार्य योजना बनाई कुछ बुक्स में, तो भी उसके बाद में क्या हुआ, मूल्यांकन। हम जिस नॉट इम्पोर्टेंट कि समस्या समाधान के स्टेप्स क्या है, आप जिस वे में उस समस्या का सबसे पहले कोई क्वेश्चन आया तो हम उसके बारे में चिंतन करते हैं, इससे पहले वाला जो पूर्व ज्ञान है उसके बारे में सोचते हैं, संश्लेषण करते हैं, विश्लेषण करते हैं, हम लोग सोचते हैं कि ये कॉन्सेप्ट इसमें लग सकता है, तो उपकल्पना का निर्माण हो गया। उसके बाद हम ट्राई करते हैं और ट्राई करने के बाद जब क्वेश्चन का आंसर हम निकाल लेते हैं तो उसके बाद में हम मूल्यांकन करते हैं कि हमारा सही है या गलत है। तो स्टेप्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हमें पता होना चाहिए कि कैसे कैसे होता है। तो समस्या समाधान विधि बहुत ईजी है। मेरे तीन वीडियोस आपने यदि देख लिए हैं तो इसमें एक बेस बन गया है और बेस के बाद समस्या समाधान विधि तो कुछ भी नहीं लगती। अब देखो समस्या समाधान विधि के प्रवर्तक कौन है, किसने इन इस विधि को दिया, तो इस विधि को देने वाले कौन थे, रॉबर्ट गेने थे।
ये इंपॉर्टेंट है इस विधि में। बाकी समस्या समाधान आप एक समझ लो कि क्या है समस्या समाधान, उसके बाद अपना कोई भी क्वेश्चन वो समस्या है, कोई भी परेशानी वो भी समस्या है, ठीक है। तो इसके बाद ये कुछ याद रखने की आपको जरूरत है नहीं। ये जरूर याद रखना है कि इसके प्रवर्तक कौन थे, कौन लेके आए, रॉबर्ट गेने। तो जब मैंने साइकोलॉजी में अधिगम जब चैप्टर चल रहा था उसमें मैंने अधिगम के सोपान सिद्धांत एक पढ़ाया था, अधिगम का सोपान सिद्धांत। और अधिगम के सोपान सिद्धांत को किसने दिया था? रॉबर्ट गेने ने दिया था। और रॉबर्ट गेने की पुस्तक थी अधिगम की शर्त, कंडीशन ऑफ लर्निंग। इनकी पुस्तक का नाम क्या था? अधिगम की शर्त इनकी पुस्तक का नाम था। और इन्होंने अधिगम के आठ प्रकार बताए। उन्होंने बोला सबसे पहले संकेत अधिगम होता है, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक अधिगम, बहुविभेदन अधिगम, सिद्धांत अधिगम और समस्या समाधान अधिगम। जो रॉबर्ट गेने ने अधिगम का जो सर्वोत्तम प्रकार बताया था वो कौन सा बताया था? वो बताया था समस्या समाधान विधि। और उन्होंने बोला था कि बालक अपनी समस्या का समाधान खुद खोजता है, स्वयं खोजता है, तो ये उन्होंने दिया था। तो उन्होंने जो अधिगम का सोपान सिद्धांत दिया था उसी टाइम मैंने बोला कि एक ऐसे आ जाए कि समस्या समाधान विधि किसने दी थी, तो ये रॉबर्ट गेने ही करना है। उसी टाइम मैंने बताया था, एक बार फिर से हमने रिवाइज कर लिया। तो समस्या समाधान विधि ये है किसने दी? रॉबर्ट गेने ने दी। क्योंकि जब आप साइकोलॉजी पढ़ोगे तब भी आपको याद करना है अधिगम का सोपान सिद्धांत, इनकी बुक का नाम याद रखना है कंडीशन ऑफ लर्निंग। इसके बाद हम पढ़ेंगे वैज्ञानिक विधि। वैज्ञानिक विधि जिसने मेरे पूरे वीडियोस ढंग से देखे हुए हैं तो उन मैंने साइकोलॉजी पढ़ाते हुए भी वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित होता है, तो मैंने समझाया कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या होता है। तो यदि आ, पूरे वीडियोस ढंग से देखे हुए हैं तो वैज्ञानिक विधि को आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। हम जो कुछ भी पढ़ते हैं हम वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करते हुए भी पढ़ते हैं, यानी भी कोई भी चीज है तो हवा में नहीं कि ये है, ठीक है। विज्ञान की मदद से किसी भी प्रक्रिया को, किसी भी समस्या को एक सोच विचार करके तार्किक ढंग से, आलोचनात्मक ढंग से, आलोचनात्मक ढंग से उसके सही गलत, उसके अच्छे बुरे सबको ध्यान में रखते हुए जो निर्णय लिया जाता है वो होता है वैज्ञानिक दृष्टिकोण। अब जैसे होता है कि विज्ञान की परिभाषा क्या थी? प्रकृति के क्रमबद्ध एवं सुव्यवस्थित ज्ञान को ही विज्ञान कहते हैं, ये डेफिनेशन थी। क्रमबद्ध प्रक्रिया से किसी भी समस्या का हल ज्ञात करना, किसी भी समस्या को क्रमबद्ध प्रक्रिया से, क्रमबद्ध क्रम वाइज और एक सुव्यवस्थित व्यवस्थित ढंग से यदि उसका अध्ययन किया जाता है तो ऐसी विधि कौन सी होती है? ऐसी विधि वैज्ञानिक विधि होती है। अब वैज्ञानिक विधि के स्टेप्स क्या होते हैं? कोई भी समस्या है वो समस्या गुरुजी ने प्रदान की, गुरुजी का क्या कार्य है इसमें? गुरुजी का कार्य है कि एक ऐसी परिस्थितियां बच्चे के सामने विकसित करना। जो हमने समस्या समाधान विधि पढ़ी थी वो विधि भी क्या थी? वैज्ञानिक विधि थी। अभी हमने आगमन विधि पढ़ी, वो विधि भी क्या थी?
वैज्ञानिक विधि, अन्वेषण विधि भी क्या है? लगभग वैज्ञानिक विधि। तो वैज्ञानिक विधि कोई अलग से विधि नहीं है। हम समस्या का समाधान, सबसे पहले हमारे सामने कोई समस्या आती है तो जैसे हमारे पूर्वज ये मानते थे कि जो बारिश होती है वो भगवान करवाते हैं, ठीक है, भगवान ने बारिश नहीं करवाई, तो एक ये एक पूर्वाग्रह, तो हमने पहले की जो नहीं सुनी चीजें हमारे दिमाग में रहती है तो हम नया कुछ सोच ही नहीं पाते हैं कि बारिश का कारण क्या है। तो वो जल चक्र जो है वो हमारे दिमाग में तो आता ही नहीं है, क्योंकि हमने तो अपने पूर्वजों से सुनी हुई है कि बारिश तो भगवान कराते हैं। ये पूर्वाग्रह नहीं रखकर, ये हमारा पूर्वाग्रह है, इस पूर्वाग्रह से हटकर यदि हम उसका तार्किक ढंग से अध्ययन करना चाहें कि ये हवाएं यहाँ आ रही है, उत्तर पश्चिम ये मानसून है, इधर दाब बढ़ार ताप बढ़ार, ये सारी चीज़ें जब साथ लेके चल इसका इस तरीके से अध्ययन किया जाए तो ये अध्ययन क्या है? ये वैज्ञानिक अध्ययन है। तो इस अध्ययन को बोलते हैं वैज्ञानिक। तो इसके स्टेप्स क्या हो जाएंगे? कुछ भी रटना नहीं है। सबसे पहले कोई समस्या आएगी, समस्या आते ही हर जो ये वैज्ञानिक विधि है, समस्या समाधान विधि, अन्वेषण विधि, खोज विधि, सारी की सारी विधियों में क्या करते हैं, कोई भी समस्या आई उसके बाद में हम इस समस्या से रिलेटेड आंकड़े इकट्ठे करेंगे। तो दूसरा स्टेप क्या आ जाएगा? पहला समस्या का कथन हुआ, दूसरा हम आंकड़े इकट्ठा करेंगे और आंकड़ों का वर्गीकरण कर लेंगे कि ये ये चीजें तो है, ठीक है, आंकड़ों का वर्गीकरण। फिर हम एक उपकल्पना कथन का निर्माण करेंगे, एक कल्पना का निर्माण करेंगे, कोई कल्पित कथन देंगे। अब इसमें यह दे दे कल्पित कथन, या यूं बोल दे कि उपकल्पना का निर्माण। अब जो कल्पित कथन हमने कि ऐसा हो सकता है, हमने संभावना जताई, तो उसका वापस परीक्षण करो, उपकल्पना का परीक्षण करो कि हमने जो संभावना जताई वो सही है गलत है, उसका परीक्षण किया। वो परीक्षण यदि सही आता है तो निष्कर्ष पर आ जाते हैं कि ऐसा होने पे ऐसा होता है, अदरवाइज वो गलत है तो एक दूसरा उपकल्पना कथन का निर्माण करो, उसका परीक्षण करो और उससे रिजल्ट पे आओ। तो स्टेप्स आपको याद नहीं रखना है, जो स्टेप्स वहां दिए हुए हैं आपको उनको ऑर्डर के रूप में क्रमवाइज जमाना है, तो वो आप कर ही दोगे। इतने सारे वीडियोस देखने के बाद मुझे कॉन्फिडेंस है आपके ऊपर कि आप बिल्कुल इसको सही ही करोगे, ठीक है। ओके, गुरुजी ऐसी परिस्थितियां क्रिएट करें कि बच्चे उसको उसके अपने पर्यावरण के आसपास की चीजों को जानने के लिए उत्सुक हो। जैसे बारिश कैसे होती है, तो उनको लगता है पहले से उन्होंने ये सुन रखा है कि भगवान बारिश कराते हैं। जब गुरुजी थोड़ा थोड़ा उसका आइडिया देंगे कि इस टाइप से बारिश, बच्चे जानने के लिए उत्सुक हो। उसके बाद बच्चे क्या करेंगे, चिंतन करेंगे। और चिंतन कैसा होगा, विज्ञान का चिंतन, यानी कि सुव्यवस्थित और क्रमबद्ध। विज्ञान की परिभाषा क्या होती है, प्रकृति के क्रमबद्ध एवं सुव्यवस्थित ज्ञान को ही विज्ञान कहते हैं। तो ये चिंतन कैसा होगा, सुव्यवस्थित होगा, क्रमबद्ध होगा, सुव्यवस्थित व्यवस्थित ढंग से होगा, क्रमबद्ध होगा। अब जब क्रमबद्ध और सुव्यवस्थित ढंग से चिंतन हो रहा है, इसका मतलब क्या है, तार्किक चिंतन हो रहा है, कुछ चिंतन कर रहे हैं, कुछ नया सोच रहे हैं, यानी सृजनात्मक विधि है, यानी कि मनोवैज्ञानिक विधि। और वो सारी चीजें इनमें अप्लाई कर दो जो मनोवैज्ञानिक विधि की होती है।
जो अन्वेषण विधि में हमने देखी कि इसके तार्किकता है, सृजनात्मकता है, निर्माणात्मकता को बढ़ावा देती है। एक जो इसके जो प्राप्त ज्ञान है इस विधि, विज्ञान विधि से, क्योंकि हमने आलोचनात्मक ढंग से चिंतन करने के उपरांत कुछ फैक्ट को लेके आए हैं। जैसे आगमन विधि में हमने चिंतन करा, चिंतन के उपरांत हमारे को कुछ मिला, तो उस जो ऐसा ज्ञान होगा वो निष्पक्ष होगा, यानी पक्षपात रहित होगा, पूर्वाग्रह से मुक्त होगा। जैसे बारिश, अब हमें पता चल गया कि ऐसा जलचक्र होता है, इसकी वजह से बारिश होती है, तो ये ज्ञान कैसा होगा, निष्पक्ष होगा, पूर्वाग्रह मुक्त होगा और वस्तुनिष्ठ होता है। देखो वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप है, जिसमें सही है तो सही है, समझ आया। एक सब्जेक्टिव होता है, एक ऑब्जेक्टिव पेपर। मैं हर बार बोलती हूँ पेपर सब्जेक्टिव नहीं है, पेपर ऑब्जेक्टिव है ना, ऑप्शन टिक करने, ऑप्शन राइट होना है तो राइट ही होता है। सब्जेक्टिव में क्या होता है, अपन लिखते हैं पांच में से दो मार्क्स भी मिल सकते हैं, तीन भी मिल सकते हैं, पांच में से पांच भी मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ क्या है, सही है तो सही है। तो विज्ञान का ज्ञान कैसा होता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विज्ञान और गणित दोनों में ही वैज्ञानिक विधि प्रयोग में ली जाती है। इससे प्राप्त जो ज्ञान होता है वो कैसा होता है, वस्तुनिष्ठ होता है, निष्पक्ष होता है, पक्षपात रहित। पक्षपात रहित का मतलब है हम इसकी आलोचनात्मक ढंग से चिंतन करके प्राप्त ज्ञान है ये आलोचना, इसके पग, इसके अच्छाई को भी देखा, बुराई को भी देखा, इसके अच्छे बुरे सबका ज्ञान करते हुए आलोचनात्मक ढंग से चिंतन के साथ इसको, यानी कि ये विधि निष्पक्ष है, वस्तुनिष्ठ है, पूर्वाग्रह मुक्त है और आगमन विधि का इसमें उपयोग होता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है और खोज प्रवृत्ति को बढ़ावा देता है। इनको मैं क्या समझाऊं, आई होप आपको खुद को इतना समझ आ रहा होगा अब कि वही वही चीजें बार बार आ रही है, सारी की सारी अब तक आपकी इतनी अच्छी अप्रोच बन गई होगी, मुझे कॉन्फिडेंस है कि आपकी अप्रोच ऐसी बन गई होगी। अब कुछ एक विधियां बची है जो कंप्यूटर अनुदेशन विधि है वो हम अच्छे से देखेंगे, बाकी सारी विधियों का आपका बेस क्लियर है, आप बिल्कुल अंकासन अटेम्प्ट अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो। ओके, ये आपके ये जो इसके है ऑर्डर जमाना है कि क्या वैज्ञानिक विधि होती है। अब इसकी कमियां क्या है भाई, कमियां है कि खोज करके सभी शिक्षण बिंदु पे लागी लागू नहीं होती है, अध्यापक गुरुजी को अनुभवी होना चाहिए, सभी जो बालक है वो इतना नहीं सोच पाते हैं तो मंदबुद्धि या छोटे बच्चों के लिए उपयोगी नहीं है और सभी शिक्षण बिंदुओं के लिए लागू नहीं है, वो फला फला सारे की सारी चीज़ें आ जाएगी। तो आई होप आपको, मुझे मुझे तो इतना कॉन्फिडेंस है कि आप इसको कर लोगे। तो ये थी वैज्ञानिक विधि। आज के वीडियो में इतना ही। ये जैसे हमने देखी आगमन विधि, निगमन विधि और उसके बाद समस्या समाधान विधि और वैज्ञानिक विधि। अब हमें हम देखेंगे थोड़ी संश्लेषण विश्लेषण विधियाँ क्या है, शॉर्ट में उनको डिफरेंस करते हुए समझ लेंगे। फिर आ, फिर हमें पढ़ना है सामूहिक चर्चा क्या है। ये बहुत छोटे छोटे हैं जो बेसिक इनका समझ आ गया आपको। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मस्त रहिए, खुश रहिए और पढ़ते रहिए।